मुरमुरे से हम बनाएंगे बहुती स्वादिश्ट और हेल्थी नाश्टा जो आपने पहले कभी नहीं ट्राइक किया होगा बहुती मज़ेदार नाश्टा बनता है ये और इतना लाइट होता है और हेल्थी तो है ही तो इस रेसिपी को आप जरूर ट्राय करें और वीडियो को एंग तक देखें कि हम ये नाश्टा कैसे बना के त्यार करेंगे वो भी मुर्मुरे से तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं अगर आपको मिज़ी रेसिपी अच्छी लगती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बाइब को जरूर रॉन करें ताकि जब भी मैं कोई नए वीडियो डालू आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकें नाश्ता बनाने के लिए हमें यहापे एक कप मुर्मुरे लेनी हैं जिसे हम पॉफ्ट राइस भी बोलते हैं यह बहुत एजली मिल जाएंगे आपको तो इससे हम इंस्टेंट नाश्ता कैसे बनाएंगे वो देखते हैं तो सबसे पहले मुर्मुरे को हम क्या करते हैं ग्र इसके बाद हम एक अलग से mixing bowl ले लेंगगे और इसमें एक कप जितनी सूजी डालदेंगी, हमें सूजी यहां पर बारिक वाली लेनी है, और इसी के साथ डाल देते हैं मुर्मुरे का powder, जो हमने powder तयार किया था, वो सूजी के साथ प्यूसरारी दालदेंगे, साथी में हम डा पानी की ज़ुरत हमें और पढ़ रही है तो आधा कप पानी में इसमें और डाल दूंगी पानी आप ज़ुरत के हसाब से ही डाले हमें इसका गाडा बैटर बना के त्यार करना है जो गोल है गाडा रखना पतला नहीं होना चाहिए और यहां पर आप देख सकते हैं गोल बन क चमच जितना ओइल डालेंगे बहुत ज़रा सा ओइल डालें फिर इसमें आधा शोटा चमच डाल देंगे सरसो के दाने इसके साथ इसमें डाल देते हैं हींग भी तो जैसे ही यह सरसो क्रैकल होगी इसमें हींग डाल देंगे तो हींग से बहुत अच्छा फ्लेवर आएग बैटर में डाल सके और इस जो नाश्टे का स्वादे वो और भी ज़ादा बढ़ जाएगा इस तड़का के वज़े से तड़का हमारा तयार हो गया है इसे हम सीधर डाल देते हैं इस बैटर में पहले हम लास्ट में डाल देते हैं एक सेचिट लगेड़ने के बाद इस आप लगतार मिला ले लगतार default मिला लें जब यह नाश्ट बनाना शुरू कर रहे हों उससे पहले आप यह इनों डालें और इसका नाश्ता हम तयार करेंगे तो यह पर आप देख सकते हैं बैटर हमारा रेडी है एक पैन को हम गरम करेंगे और इसमें हलका सा ओईल ग्रीस कर देते हैं ओईल बहुत ही ज़रा सा लगेगा तो एक चमच भरके हमें बैटर डाल देना है पैन के अंतर और यह अपने आप से ही फैल जाता है फिर धकन को हम बंद कर देते हैं दो मिनिट के लिए से पका लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर तो दो मिनिट के लिए से ढक्के पकाएं ताकि यह उपर से थोड़ा से ड्राय हो जाए और नीचे से सिख जाए जैसे ही उपर से ड्राय हो जाएगा और नीचे से सिख़ेगा आपको इसको पलट देना है इस नाश्टे को बनाने के लिए खास बाती है कि आपको ज़्यादा तेल का इस्तमाल भी नहीं करना है फिर हम इसे पलट देते हैं और इसे दूसरे साइट से भी सेख लेते हैं तो बेसिकली यह साउथ इंडिया की बहुत ही एक पॉपुलर रेसेपी है जिसे हमने इंस्टेंट बना के तियार किया है तो इसलिए यह थोड़ी नहीं हो जाती है क्योंकि इंस्टेंट बन गई है आपको इसमें चावल को भीगो की नहीं रखना है तो यहाप आप देख सकत यह चोटे मिनी डोसे हमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर और टेस्ट देते हैं यह खाने में इडली डोसा मिक्स लगते हैं मतलब आप इसे जब खाएंगे तो आपको मिक्स फ्लेवर आएगा तो यहापे आप देख सकते हैं हमारा नाश्ता तैयार हो गया है इसी तरह से स्टेंड बन गया है जादा समय नहीं लगा है और बिना तेल का इतना हेल्दी नाश्ता कहां मिलेगा तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राय करें एकदम लाइट बनता है खाने में बहुत यमी लगता है आप इसे फ्रेश कर्ट के साथ खाएं टोमेटर के साथ खाएं य कॉर्णी रेसिपी के साथ